आज की वीडियो में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज फेस्बुक एड्स लिंगों क्या होता है फेस्बुक एड्स ट्रक्चर क्या होता है फेस्बुक एड्स एनाटॉमी क्या होता है फेस्बुक प्लेस्मेंट क्या होता है मतलब ऐसी चीजें जो बहुत सा Facebook Ads Driver बनना है तो आपको ये चारो चीज का समझ होना बहुत साथ इंपोर्टेंट है So my name is TN, you are watching online money as usual अगर आप चैनल के नहीं हो तो make sure चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का अगन जरूर प्रेस करो और इस वीडियो को लाइक करो ब्रकोश आपको एक लाइक मुचे बहुत साथ मोटिवेट करता आप लोगे ऐसी वीडियो लेते आने के लिए लेके आने के लिए और आपको ऐसी बहुत साथ यूसफूल इंफोरमेशन देने के लिए जितना ज़द आपको knowledge growth होते जाएगा उतना ज़द आपका पैसा ग्रोह होते जाएगा उतना ज़द आप इस industry में कामियाँ भी हासिल करते जाओगे तो knowledge हमें सहां लेते रहो और मैं knowledge बिल्कुल free of cost देता हूँ बिल्कुल free of cost कितनी भी बड़ी चीज़ है इस चैनल पर आपको free मिलेगी जो internet से related है जो आप internet से earning करना चाते हैं वो सारी चीज़ें free मिलेगी आप चैनल में playlist में जाके चेक करो बहुत सारे और भी कॉर्सेज़ें free of cost है चेक करो और देखें Facebook ad structure क्या चीज़ है लेट्स गो जैसे कि आप देख पा रहे हो Facebook ad structure जब आप Facebook में ad लगाने जाते हो right क्या करने जाता हो Facebook में ad लगाने जाते हो तो आपको यह तारा की चीज़ें और जाता है जब भी आपको कोई ad fit करने जाते हो Facebook ad में तो सबसे पहले आपको मिलता है campaign option campaign अभी मैं करके भी बताओंगा campaign option कहां रहता है then उसके बाद आपको होता है एड सेट का option और उसके बाद आपको मिलता है जहां पर आप अपनी एड को बनाती हो मैं कह सकता हूं और सेट करते हूं दूसरों को देखाने के लिए इसके बीच में होता है एड सेट और उससे होता है लौट अर्प Champions में क्या होता है गम्पेंट में और सेट करना होता है जैसे कि यह पार फोल। तो अगर आप वह नहीं देखिए तो आप उस चीज़ को जाए जरूर देखो आप क्या आता है इसमें केंपेंड में आप एक मार्केटिंग औब्जेक्टिव स्लेक्ट कर लेते हो टार्गेटिंग बजर्ट यह सारी चीज़ें आप लग क करते हो उसके नीचे क्या आता है आपका एड कि आपको क्या आप कैसे रहाए बनाते हो अब मैं इसको ले जाता हूं आपको फेस्बुक एड बनेजर में वहां आपको दिखाता हूं यह तीनों कहा होती है ओके लेट्स को जैसे आप यहां पर आवे तो आपको दिख जाएगा Facebook एड इस्ट्रक्चर यहां पर आपको campaign दिख रहा है एड सेट दिख रहा है और एड दिख रहा है यह तीनों जो मैंने आपको अभी पताया जस्ट सेकंड पहले यहीं पर आप देख सकतो यहां पर campaign यहां पर यहां पर यहां पर आड यह तीनों चीज़ें यहां पर हो तीन है राइट यह होता है है फेस्बुक का एड इस्ट्रक्चर जो अब तक चल रहा है बट अभी बहुत यह जल्द फेस्बुक लॉंच करने वाला है सी ओ बी campaign optimization budget ठेक है अब यह क्या होता है कॉम campaign optimization budget तो यह होता है campaign optimization budget जो आपको सामने दिख रहा है यह है without campaign budget optimization यह है with campaign budget optimization अभी आप यह चीज़ यूज करते हो पहले आप का आता है campaign फिर आप का आता है एड सेट और फिर आपकी एड अब इसमें डिफरेंस यह है कि आप जो एड सेट का करना चाहते हो ठीक है ध्यान से सुनना नहीं समझ मैं वीडियो को फिर से देखना अगर यह सारी चीज़ समझ नहीं आएंगी तो फेस्बुक एड सेखने का कोई मतलब नहीं है free of course दे रहा हूं इतना अपना time दे रहा हूं वीडियो को edit कर रहा हूं बना रहा हूं आप लोगों के लिए place कर रहा हूं यह courses मैं sell कर सकता हूं बहुत अच्छे खासे free में provide कर रहा हूं तो make sure कि आप चीज़ों को सही से सीखो notes बना तो अभी जो चीज़ हम लोग यूज करते हैं उसमें हम लोग अलग-अलग पैसे बाट देते हैं अगर आपने अगर चाहें 5,000 डॉलर अगर आप चाहें 15,500 डॉलर अगर आप चाहें 1000 डॉलर धीक है यह डिपेंड करता है अभी जो हम लोग यूज करते हैं यह किसमें कितना पैसा लगाएं और कौन सा हम एड को आगे scale करें और किस चीज़ को हटाएं इसमें थोड़ा से हाड़न इफिकल्ट होता है इसलिए अब जो आने वाला समय है बहुत जल्ट जो सी ओ भी है ठीक है कैमपेन बजट अप्टमाइजेशन जो फेस्बूक लॉंच करने वाला है कमपलसरी कर देगा कि हमेशा आपको यह यूज ही करना है अब इसमें क्या होगा इसमें आप कैमपेन लेवल पे ही पैसे जमा कर दोगे जैसे कि एटसे लेवल में हम पैसे चुनते हैं कि हम इतना पैसा भाई डेली का रन करेंगे ठीक है वहाँ एक औप्शन आएगा मैं जब एडसेट करूंगा जब पतलब ठीक है कैमपेन लेवल पे ही अपना बजट सेट कर दोगे अभी यह मैं दिखा भी देता हूँ यह ऑप्शन कहा होता है ठीक है और उसके बाद एडसेट में आपको यह कुछ भी सेट करने की जरुवत नहीं है वहाँ सिर्फ आपको आपकी टार्गेटिंग सेट करनी है और उसके बाद लास्ट में जो भी एड अच्छा परफॉर्म करेगा उसको फेस्बुक ही चोईस करेगा और उसको अपने आप स्केल करेगा मतलब उसमें ज्यादा पैसा लगाएगा और जो एडसेट है देखेगा काम नहीं कर रहा है उसको वहीं पर रोग देगा काम पैसे मे यह बहुत ऑटो सिस्टम होगा और बहुत ही ज्यादा अच्छा होगा हम लोगों के लिए अब मैं दिखा दिता हूँ यह option होता का है वालो सबसे पहले मैं यहां पर आया और यहां पर मैंने traffic को select कर लिया मुझे traffic का चाहिए objective जो है marketing objective select करना है उसके बाद देखो यहां पर जब मैं इसको on करता हूँ मतलग इसको on ऐसे करता हूँ तो यहां पर option आगा है कि आप कितना पैसा daily budget लगाना चाहते हो ठीक है अभी option में है बट बाद में थोड़ी समय बाद यह कंबल सरी हो जाएगा कि आपको यही use करना ही है ठीक है तो यहां पर देखो यह जो चीज मै बाद देगा और उसमें जो best होगा उसको आपके लिए run करेगा अभी हम क्या करते हैं हम यह करते हैं हम 10-10 डॉलर हर adset में लगाते हैं इस समय क्या होता है जब हम 10-10 डॉलर अभी लगाते हैं तो इसको मैं off करके दिखाता हूँ off कर देते हैं यहां traffic ले लेते हैं फिर continue करत और यहां पर आपको पूछेगा कि कितना पैसा डेली का लगाना चाहते हो ठेक है यहां आपको पूछेगा पूरा यह दोनों का difference है इसको बोलते हैं Facebook ad structure अब मैं जो दूसरी चीज़ है वह मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूँ मैं आपको यह दिखाना चाहता हूँ Facebook lingo Facebook ads lingo क्या चीज़ होती है तो Facebook ads lingo के लिए मैं आपको बता दूँ Facebook ads lingo को बहुत बढ़ा rocket science नहीं है नाम से ऐसा लगता है यह बहुत बढ़ा rocket science है बट मैं बता दूँ यह बहुत जादा easy है CPM के बारे में आपने सुना होगा cost per thousand impression बोलते है जिसको फिर उसके बाद आपने CTR के बारे में सुना होगा प्रू rate बोलते है जिसको ठीक है तो CPM क्या होता है जो आपका माल लो कोई भी एक link है उसमें 1000 क्लिक आ रहा है और इतना पैसा जो भी x amount लग रहा है उसको बोलते है CPM pixel क्या होता है pixel वो चीज़ है जैसे कि आपका एड चल रहा है आपने जू लैंडिंग पेज बनाया उसमें pixel लगा ले तो आप उसको बार बार री टार्गेट कर सकते हो जिन लोगों ने उसको देखा है आप उनको बार बार आड दिखा सकते हो यह एक option होता है फेस्बूक का ठीक है उसके बाद आता है कनवर्जन कनवर्जन मतलब जैसे आप मालों CPA का एड चला रहा है तो आपको हाँ link पे click click हो रहा है click हो रहा है मतलब आपका conversion हो रहा है अगर आप किसी चीज को sell करने कावन चले तो आपके link पे click करके selling हो रही है तो उसको conversion हो रहा है मतलब आपका add काम कर रहा है मतलब लोग उस पर आ रहे हैं click कर रहा है उस चीज़ को conversion होते हैं यूओसी होता है unique outbound click मतलब कि कोई भी आता है उस link पे आपका जो add है उस पे click करता है और Facebook से बाहर चले जाता है ठीक है क्या होता है Facebook से बाहर चले जाता है उस चीज़ को बोलते हैं यूओसी मतलब यह Facebook लिंगो का वो सारे weddings वो सारे short forms जो बहुत जादा use होने वाले है Facebook ads चलाने के दोरान उसी को बोलते है Facebook लिंगो Facebook लिंगो की एक पूरी लिस्ट है जो मैं update कर दूँगा कहां पर अपने group में और यह जो cpm का sorry यह जो आपको Facebook ad structure का Facebook लिंगो का और cbo का सब चीज का आपको जो images है वो आपको group में मिल जागा तो make sure आप नीचे से group को भी join करें और वहाँ पर लोगों को add करें क्योंकि हम लोग free में यह सारी knowledge दे रहे है जीरो level से दे रहे है hero level तक दे रहे है तो सब को यह सारी चीज़े समझ में आनी चाहिए ठीक है आप Facebook लिंगो हो गया अब इसके बाद मैं दिखाता हूं placement placement क्या चीज है प्लेसमेंट सम्झाना बहुत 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 है इस प्लेसमेंट करोगा तो यहां option मिलता है हमको ठीक है मतलब कि हम अपना एड कहां कहां रन कर सकते हैं सबसे पहला जो option होता है वह Facebook होता है दूसरा जो है Instagram Instagram इसलिए कि Facebook Instagram को ओन करता है तो आप जो Instagram पर एड देखते हो न या जो एड इंस्टाग्राम पर जितने भी एड आते हैं चाहे वह स्टोरी मों चाहे वह कहीं पर भी है वह Facebook के द्वारा ही रन किये जाते हैं क्यों क्योंकि Facebook ही Instagram को ओन करता है उसके बाद आता आपको audience network audience network य होता है बहुत सारे ऐसे app है website है जो Facebook के साथ tie up करके रखे हुए है tie up मतलब वह बोले हुए भया कि हम आपको अपना traffic देंगे है हम अपने traffic data देंगे भया आपको हमें इतना पैसा देना पड़ेगा इतना percent देना पड़ेगा अब कितना percent देना पड़ेगा यह Facebook को पता है Facebook messenger क्यों आप Facebook के तीन अलग-अलग app है सबसे पहला Facebook दूसरा है उसका आपका Instagram और तीसरा जो है messenger तो Facebook की यह तीन होगे और चौथा होगया audience network यह होता है platforms placement ठीक है यहां जो है placements होते है अलग-अलग ads के अब आप feeds में add run कर सकते हो आप story में add run कर सकते हो आप in stream में add run कर सकते ह आप जब searches में add run कर सकते हो मतलब जब आप search करोगे तो देखना आप नीचे में जब scroll करोगे तो वहाँ पर आपको ads दिखा जाएगे इसको आप आओ और देखो जैसे कि मैं लाश्ट वीडियो में बताया था कि आपको business manager का account बना लेना है और ad manager बनाने के बाद मतलब facebook ad manager बनाने के बाद अगर अभी तक आपने नहीं बनाया तो make sure कि आप बना लो लाश्ट वीडियो को देखके और नहीं आता तो मुझे group में पूछो मुझे instagram में पूछो मैं आपको बता दूगा वीडियो शेयर कर दूगा अगर आपको link नहीं मिल रही है link दे दूगा कोई attention नहीं है लेकिन काम करो because मैं महनत कर रहा हूं तो आप भी महनत करो ये बिल्कुल free of cost series है बहुत महनगी series है याद रखो facebook ads जो है वो बहुत महेंगा course है लेकिन मैं आपको free में दे रहा हूं बार बार मैं समझा रहा हूं free में दे रहा हूं मैं इसको बहुत महेंगा बेच सकता हूं but free of cost तो ये जो platform से है इसको study करो कि कौन सा ad मतलब इस तरह का ad कौन से platform पे run करना चीए बहुत सब्सक्राइब है यहाँ strategy build करनी पड परता है यहां लोगों के बारे में सोचना पड़ता है इसलिए मैंने अभी platform को आपको introduce कर दिया है placement को आपको introduce कर दिया कि कौन सा ad के लिए आपको कौन सा platform और placement चाहिए इस चीज़ को समझो जब तक इस चीज़ को समझो कि नहीं तब तक आपको समझ नहीं आएगा अब last जो चीज़ है वो है Facebook anatomy, Facebook anatomy क्या होता है जब आप add create करने जाते हो right जब आप क्या करने जाते हो add create करने जाते हो मतलब कि यह जो last वाला है add ठीक है यहां जब आपना add आप बनाते हो तो आपको कुछ add जो है वो इस प्रकार का नजर आता है तो सबसे पहले जो यह जो text दिख इसको बोलते है primary text और इस पूर्य method को बोलते है Facebook anatomy, Facebook Ads anatomy और इसको बिलते है primary ad, sorry primary text और यह text घराण है simply बट इसको बोलते है primary text, ठीक है, उसके बाद आपका आथा image जो आप image बनाते हो video बनाते, वो आता है, बीच में, जैसे आपको दिख रहा है Facebook बोलता है headline जो भी आपका headline है जैसे कि आप बाट रहे हो free ebook तो आप वहाँ पर लिखोगे get free ebook तो यहाँ पर लिखा हुआ आएगा उसके बाद आपका आता है news feed link मतलब जो आपका link है वो आप वहाँ पर establish करते हो और जो भी आपके उस link में पहली line रहती है वह यहाँ पर दिखती है राइट यहाँ पर दिखती है देख लो यहाँ पर दिखती है इसको बोलते है news feed link description ओके फिर उसके बाद आपका जो link रहता है जैसे कि आपका नाम है यहाँ पर नजर आता है उसके बाद आता है आपका यहाँ कोई साभी बटन जैसा भी बटन है वह आप यहाँ पर लगा सकते हो call to action बोलते हैं सबको पता वह बहुत ज़्यादा common है call to action बटन बोलते हैं तो ऐसा कुछ होता है facebook anatomy देखो यह सारी चीज़े मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आपको मैं पहले भी कह चुका हूँ फिर कह रहा हूँ कि यह beginner to expert का game है यह जो पूरी series मैंने चालू कि है एक एक चीज़ आपको बता रहा हूँ कि आप किसी भी client के लिए add run कर सको फ्री लांसिंग कर सको अपने लिए add run कर सको एफिलेट कर सको चाहे आप drop shipping करो हर जगा आपको facebook ads की जलत पड़ेगी अगर आप digital marketing में हो इसलिए इतना detail में जाके एक एक चीज़े आपको समझा रहा हूँ तो आज की वीडियो में हमने सीखा कि facebook ads lingo क्या है facebook ad structure क्या है facebook ads anatomy क क्या है facebook ads placement क्या है facebook ads placement जो मैंने आपको कहा है मैं बार बर कह रहा हूँ कि जाके इसको study करना बहुत अच्छे से study करना अगर आप सही से study नहीं करोगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि यह क्या चीज है तो आज की वीडियो बहुत सब्सक्राइब है सही से देखो और शेयर क इक ग्रुप में अट्लिश शेयर करो मैं समझ जाओगा कि मैं अपना फीस मुझे मिल चुका है एक ग्रुप में शेयर करो ता कि लोग देखें और भी लोग आए और सीके कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बता हो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करो ये ये ये